नमस्कार, बीसी न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। उज्जैन में हमारा स्वाभिमान अमर रहे मूवी को लेकर आयोजकों ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस। 12 मार्च को यह फिल्म थिएटर में होगी रिलीज। इसमें खास बात यह है कि स्थानीय कलाकारों ने इस मूवी में काम किया है।
उज्जैन हिंदी फिल्म हमारा स्वाभिमान अमर रहे के निर्देशक दिनेश राजपुरोहित, निर्माता लेखक खुशबू सिंह शक्तावत और अभिनेता आदिराज कुमावत खुशी सोनी शामिल हुए। निर्माता ने बताया कि यह फिल्म 12 मार्च को मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र के सिनेमाघरों में रिलीज होगी। यह फिल्म एक समाज को नई दिशा प्रदान करेगी। किस तरह एक क्षत्रिय छत्तीस कौम को साथ में लेकर चलने का काम करता है और शिक्षा के बारे में बताया है। दिनेश राजपुरोहित ने बताया कि मध्य प्रदेश और राजस्थान में सिनेमा काफी पिछड़ रहा है, तो मीडिया के साथ सहयोग से हम इन राज्यों की सिनेमा को भी उच्च लेवल तक ले जाने का काम करेंगे। फिल्म के निर्माता खुशबू सिंह ने बताया कि महाकाल की धरती पर महाकाल का आशीर्वाद लेकर इस फिल्म का प्रमोशन शुरू कर रहे हैं, तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
एमपी के अंदर भी करी है, जिसमें इंदौर के अंदर इसका शूट हुआ था। उसके अलावा इसका चित्तौड़गढ़ राजस्थान में, जयपुर, जोधपुर और हैदराबाद, मुंबई में इसका शूट किया है। और दो घंटे और दस मिनट की मूवी है ये। बारह मार्च को ये एमपी और गुजरात और महाराष्ट्र के अंदर रिलीज़ होने जा रही है।
मूवी फिल्म के हीरोइन ने बताया कि यह फिल्म में महिलाओं के सशक्तिकरण के बारे में बताया गया है। इस फिल्म की सबसे खास बात यह है कि इसमें हर किरदार को अहम जिम्मेदारी मिली थी, जिसे सभी अभिनेताओं ने अच्छे से निभाया।
चैलेंजिंग तो है बिकॉज़ ये बहुत बड़ा स्टेप रहा है। वुमेन एम्पावरमेंट तो पता ही है, जैसे हमारे देश में बहुत ज़्यादा पीछे है, जैसे रेप केसेस हो रहे हैं, एजुकेशन को लेके काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही है। तो हाँ, उस सीन को करने में थोड़ा सा अंदर से स्ट्रॉन्गनेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड अगर अ, सब लोग सपोर्ट करेंगे इस इस चीज़ का तो फिर डेफिनेटली ये प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगी और इस मूवी से यही चीज़ ज़्यादा सीखने को मिलेगी गर्ल्स के लिए।
वहीं फिल्म के हीरो का कहना है कि उन्हें राजपूत समाज के हीरो के रूप में अभिनय करने का मौका मिला। हालांकि वे खुद इस समाज से नहीं आते, लेकिन जब उन्होंने इस किरदार को निभाया तो वह काफी लंबे समय तक इसी किरदार में रहे। यह कहा कि बहुत गर्व की बात है कि इस फिल्म में सभी समाजों का समावेश है। बीसीएन न्यूज के लिए उज्जैन से मेहरुद्दीन कप्तान की रिपोर्ट।